नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel में जिसका नाम है CivilPlusIt Techno। आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं retaining wall के बारे में। सबसे पहले मैं आपको इसके फाउंडेशन के बारे में बताऊंगा। दोस्तों, जो कि हम टर्म फाउंडेशन यूज़ करते हैं वो नॉर्मली हमारे दूसरे कंस्ट्रक्शन वर्क में यूज़, जैसे कि आप बिल्डिंग वर्क कर रहे हो उसमें आपको फाउंडेशन यूज़ करते हैं, लेकिन retaining wall के केस में आप जहाँ पे फाउंडेशन यूज़ करते हैं वहाँ पे आपका ये आएगा फुटिंग स्लैब, जिसे आपको फुटिंग स्लैब कहते हैं या फिर इसको बेस स्लैब कहा जाता है। रिटेनिंग वॉल्स बनाने के दो तीन पर्पस होते हैं। जैसा कि आप जानते हैं मोस्टली रिटेनिंग वॉल्स का यूज़ हाईली हिली एरियाज़ में किया जाता है। कुछ लोग अपने खेतों की प्रोटेक्शन के लिए retaining wall बनाते हैं, कुछ लोग अपने घर की प्रोटेक्शन के लिए retaining wall बनाते हैं, जिसमें कि आपकी ब्रेस्ट वॉल भी होती है और retaining wall भी होती है। ब्रेस्ट वॉल के बारे में मैं आपको किसी और नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। इस वीडियो में सिर्फ आज retaining wall के बारे में डिस्कस करने वाला हूँ। इस वीडियो में मैं आपको यहाँ पे कुछ टर्म्स बताऊंगा। यहाँ पे मैं आपको स्पेसिफिकली कौन सा ग्रेड यूज़ करते हैं, उसका रेशियो क्या होगा वो बताऊंगा। टो स्लैब की थिकनेस, लेंथ और हील स्लैब की लेंथ, उसके साथ ही आप बेस स्लैब की थिकनेस कैसे निकालेंगे और आपकी जो टॉप विड्थ है वो कितनी और कैसे होनी चाहिए उसके बारे में डिस्कस करेंगे। मोस्टली केसेस में आपको क्या करना होता है, आपको कुछ स्टेप्स को फॉलो करना होता है। सबसे पहले आपके पास लोकेशन होनी चाहिए। जिस जगह पे आप retaining wall बनाना चाहते हैं वहाँ पे आपकी स्पेसिफिक लोकेशन आपने चेक करनी है। उसके बाद में आपने वहाँ पे डिगिंग करनी है कि आपको कितनी लेंथ आपको वहाँ पे थिक डेप्थ चाहिए या हाइट चाहिए जो वहाँ पे भी आप retaining wall करने वाले हैं। जो आपका नेक्स्ट स्टेप आएगा वो आएगा आपका स्टोन सोलिंग। आपने ग्रेवल्स पैकिंग करनी है। आपने जो डिगिंग की है उसकी जगह पे आपको कितनी थिकनेस ग्रेवल आपको ऐड करनी है। तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा आपने दो से तीन इंच की आपने वहाँ पे ग्रेवल्स पैकिंग करनी है। उसके बाद में वहाँ पे अच्छी तरीके से उसको हैंड पैक करना, उसको अच्छी तरीके से उसको आपने उसको सेटल करना है। उसके लिए आपको एज़ पर इंजीनियर डायरेक्शन और एस्टीमेट के अकॉर्डिंग आपने उसको अच्छी तरीके से सेटल कर देना है, उसकी लेवलिंग कर देनी है। नेक्स्ट स्टेप में आपने यहाँ पे डालना है कि आपने कौन सा रेशियो यूज़ करना है। तो रेशियो आपको मैं बता दूंगा, नॉर्मली जो लोग रेशियो यूज़ करते हैं वो एक चार आठ करते हैं। और लेकिन अगर आपको लग अगर आपको लगता है जो सैंड फिलिंग है या जो एक्टिव प्रेशर है या फिर पैसिव प्रेशर जो है वो अगर ज़्यादा है, जहाँ पे आप retaining wall बना रहे हैं वहाँ पे अगर आपका एक्टिव और प्रेशर पैसिव प्रेशर ज़्यादा है तो आपको वहाँ पे रेशियो एम फिफ्टीन यूज़ करनी है, जो कि आपकी एक रेशियो दो और चार होती है, जिसको नॉर्मली हम लोकल भाषा में एक दो चार कहते हैं।
retaining wall की स्लैब थिकनेस कैसे निकालें, जो कि आपकी बेस स्लैब थिकनेस है उसको कैसे निकालें, तो उसके लिए आपको क्या करना है, उसको आपको सिंपली 0.4 से आपको हाइट को मल्टीप्लाई कर देना है। जितने भी आपकी बेस स्लैब की हाइट होगी उससे आपको 0.4 से उसको सिंपली मल्टीप्लाई कर देना है। इसके बाद जो आपकी टॉप विड्थ आएगी, टॉप विड्थ किसकी, आपकी टॉप विड्थ आपकी retaining wall की आएगी, जो आपका टॉप मोस्ट पार्ट होगा वो आपको डिवाइड करना है, जो उसकी हाइट है उसको 10 से डिवाइड कर देना है और आपकी top most height minimum three hundred M M होनी चाहिए। इसके साथ मैं आपको बता दूं कि जो आपका टो स्लैब है, आप जैसे जानते हैं आपका टो स्लैब आपको नीचे बेस जो दिया होता है, जो बेस स्लैब होती है उसमें एक टो टो स्लैब होता है, दूसरा आपका हील स्लैब होता है। तो टो स्लैब की जो आपको विड्थ निकालनी है या जो आपको उसको लेंथ निकालनी है, उसको आपको नॉर्मली क्या करना है, जो भी आपकी टोटल विड्थ है बेस स्लैब की उसको साथ में आपको 0.3 से मल्टीप्लाई कर देना है, जिससे कि आपकी टो स्लैब लेंथ निकल आएगी। वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को दबाना मत भूलिए। इस वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। Thank you.